तो नमस्कार, मैं विपुल सिंह स्वागत करता हूं आप सभी स्टूडेंट्स का हमारे इस यूट्यूब चैनल study capital पर, CUET के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर, जहां पर आपको CUET की ऑनलाइन प्रिपरेशन कराई जाती है। साथ में हमारा जो ऑफलाइन इंस्टीट्यूट है वो है वाराणसी BHU Lanka के पास। CUET UG 2024 online versus offline, क्या इस पर कोई निर्णय एनटीए ने अभी तक लिया है और ऑनलाइन और ऑफलाइन में क्या कठिन होगा, क्या होगा आसान और क्या-क्या होंगे चैलेंजेस, इन सभी पॉइंट्स पर हम लोग बातचीत करेंगे। इसलिए ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो ऑनलाइन और ऑफलाइन को लेकर के जो आपके मन में द्वंद्व बना हुआ है वो द्वंद्व दूर होगा काफी हद तक। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल study capital पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, study capital का कोई पहला वीडियो देख रहे हैं, मुझे CUET की अपडेट के लिए कभी पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज आज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि आगे आने वाले समय में ये चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है टिल योर एडमिशन, यानी सिर्फ एंट्रेंस एग्जामिनेशन तक ही नहीं बल्कि आपके एडमिशन तक हम आपके साथ रहेंगे, हर प्रकार की आपकी समस्या का समाधान हम करते रहेंगे। साथ में अपनी तैयारियों के लिए, अपनी तैयारी के लिए, अपने प्रैक्टिस के लिए आप study capital के ऐप को डाउनलोड करें, जहां पर आपको बेहद ही कम कॉस्ट में कोर्स और टेस्ट सीरीज दोनों अवेलेबल कराया जा रहा है। अपनी तैयारी के लिए आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, नंबर है 9336257345। तो बात करते हैं CUET UG 2024 online versus offline. सबसे पहला जो पॉइंट हमने रखा है वो रखा है डिफिकल्टी लेवल का, सेकंड मैंने रखा है एग्जाम पैटर्न का, थर्ड मैंने रखा है सिलेबस का और फोर्थ मैंने रखा है बेनिफिट्स का। दूसरे से शुरुआत करता हूं, पहले को थोड़ा सा लास्ट में बताते हैं क्योंकि पहला ही समझना सबसे ज्यादा जरूरी है, तो इसको समझने के बाद पहला ज्यादा आसानी से समझ में आएगा। एग्जाम पैटर्न पर हम बात करते हैं तो किसी ने लैंग्वेज लिया होगा, किसी ने डोमेन लिया होगा, किसी ने जनरल टेस्ट लिया होगा। हर किसी के लिए चाहे ऑनलाइन एग्जाम देना हो चाहे ऑफलाइन एग्जाम देना हो, आपके लिए यही पैटर्न रहने वाला है एग्जाम का। यानी लैंग्वेज में 50 सवाल आएंगे, 40 मैक्स टू मैक्स कर सकते हैं, डोमेन में 50 आएगा, 40 कर सकते हैं, जीटी में 60 आएगा, 50 कर सकते हैं। लैंग्वेज में मिलेगा 45 मिनट का समय, डोमेन में इन जनरल मिलेगा 45 मिनट का समय, जो डोमेन न्यूमेरिकल वाले हैं उसमें मिलेगा 60 मिनट का समय और जीटी में भी मिलेगा आपको 60 मिनट का समय। अब बात करते हैं सिलेबस पर, यानी एग्जाम पैटर्न जो ऑनलाइन के लिए वही ऑफलाइन के लिए। अगर ये भ्रम है आपके मन में कि पैटर्न कुछ बदल सकता है, कुछ पैटर्न नहीं बदलेगा, किसी के लिए पैटर्न आसान और कठिन नहीं होगा। सिलेबस भी जिस तरीके से ऑनलाइन का है उसी तरीके से ऑफलाइन का रहेगा, यानी पूरा का पूरा एग्जाम जो पेपर ऑनलाइन में दिखेगा उसी तरीके से ऑफलाइन के लिए भी पेपर रखा जाएगा, इसमें कोई भी आप परिवर्तन नहीं देख सकते हैं।
पेपर के अगर डिफिकल्टी लेवल की आप चर्चा करें, जो मैंने पहले नंबर पर लिखा है, तो पेपर में कोई भी डिफिकल्टी ऐसा नहीं है कि ऑनलाइन का एग्जाम है तो आसान कर दिया, ऑफलाइन का एग्जाम है तो कठिन कर दिया, या फिर ऑनलाइन, अ, है तो, अ, ऑफलाइन है तो आसान कर दिया, ऑनलाइन है तो कठिन कर दिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। डिफिकल्टी लेवल बिल्कुल समान होगा, यानी जिस तरीके से पेपर सेट किया जाता है एक ही फॉर्मूला लगाते हुए पेपर सेट किया जाएगा कि हाँ भाई सारा का सारा पेपर जो है एक बैलेंस वे में रहे। अब बेनिफिट्स क्या-क्या हैं और इस पर डिसीजन क्या हुआ है, इस पर हम बात करते हैं। देखिए, एनटीए ने अभी कोई भी डिसीजन इस पर बताया नहीं है। उन्होंने ये जरूर कहा है कि हाँ हम दोनों व्यवस्था कर रहे हैं, जो रूरल एरिया से स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ऑफलाइन व्यवस्था कर रहे हैं, लेकिन ना ही स्टूडेंट से कोई इस तरीके की जानकारी ली गई है अलग से, मतलब आपका फॉर्म में तो भरवाया गया है कि आप किस एरिया से बिलोंग करते हैं, लेकिन अलग से कोई डिमांड पूछी नहीं गई है और ना ही एनटीए ने इस पर कुछ कहा है। अगर मैं बेनिफिट्स की बात करूं तो मैं अपने अकॉर्डिंग अगर एक रिव्यू आपके सामने रखूं ऑनलाइन एंड ऑफलाइन एग्जाम का, तो मुझे ऑफलाइन एग्जाम जो है थोड़ा सा कठिन लगता है इन कंपैरिजन टू ऑनलाइन, यानी मुझे ऑनलाइन जो है वो ज़्यादा बेनिफिशियल लगता है, ऑफलाइन थोड़ा सा कम बेनिफिशियल लगता है। अब ये कॉन्स और प्रोज की स्थिति क्या है, क्यों मैं कह रहा हूं, मैं बता देता हूं। सबसे पहले जो स्टूडेंट्स रूरल एरियाज से होंगे, जिन्होंने कंप्यूटर पर कभी नहीं काम किया होगा, उनके लिए ऑफलाइन एग्जाम थोड़ा सा बेनिफिशियल हो सकता है। लेकिन उन स्टूडेंट्स के पास भी अब मोबाइल है, जो हम मॉक टेस्ट वगैरह देते हैं, सब कुछ प्रैक्टिस सेट वगैरह देते हैं, वो सब कुछ उनके पास मिल जा रहा है, तो वो प्रैक्टिस कर ले रहे हैं कि किस तरीके से ऑनलाइन एग्जाम देना होता है, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत उन्हें भी फेस नहीं करनी पड़ती है अब, जैसा कि हमने प्रीवियस ईयर्स में देखा है। ऑनलाइन में क्या है, ऑनलाइन में सबसे बेहतर बात तो यह है कि इसमें समय का, समय की बचत होती है, टाइम काफी बच जाता है। टाइम बचने से मेरा मतलब यह है कि जब हमारे साथ ऑफलाइन पेपर होता है तो हमें कुछ इस तरीके से ओएमआर सीट मिलता है, जिसमें यहाँ डिटेल्स हमें भरनी होती है, फिर नंबर वन, नंबर टू इस तरीके से क्वेश्चंस दिए होते हैं पूरे के पूरे, और फिर हमें उसमें सर्कल भरना होता है। सर्कल भरने में काफी समय जाता है, साथ में जो रॉन्ग, रॉन्ग क्वेश्चंस होने की पॉसिबिलिटी है वो भी ऑफलाइन में कभी-कभी बढ़ जाती है। बढ़ इसलिए जाती है कि अगर हम ऑनलाइन में किसी आंसर पर हमने टिक कर दिया, लेकिन फिर हमें लगा कि ये तो मैंने गलती से टिक कर दिया, चलो चेंज कर देता हूं, तो हमें चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है। लेकिन जब यहां पर एक बार हमने इस गोले को, इस सर्कल को फिल कर दिया, तो वहां पर फिर हम कुछ भी चेंज नहीं कर सकते ऑफलाइन में, इसलिए ऑफलाइन हमारे लिए कठिन हो जाता है। दूसरी बात, अगर इन्वायरमेंट की बात करें <clears throat> तो ऑनलाइन एग्जाम जो होता है जिस भी सेंटर पर होता है, एक तो मैक्सिमम सेंटर्स एसी वाले होते हैं। एसी लगे होने से क्या होता है, गर्मी का समय है, दिमाग शांत रहता है, सही ढंग से आदमी वर्क करता है। ऑफलाइन सेंटर्स अब कैसा चुनेगा एनटीए, ये डिपेंड करता है। इन जनरल जो ऑफलाइन एग्जाम्स होते हैं आपको पता है किस तरीके के कॉलेजेज उठाए जाते हैं, किस तरीके से कहीं भी किसी गांव में कितना दूर दूर कॉलेज मिल जाता है, तो वहां पर बैठ के पंखा चल रहा है, पसीने में कभी-कभी लाइट भी चली गई, तो उसमें काफ़ी समस्या फेस करनी पड़ती है स्टूडेंट्स को। इसलिए अगर मैं ईमानदारी से अपने अकॉर्डिंग देखूं, क्योंकि मैंने ऑनलाइन एग्जाम भी फेस किया है और पहले मैंने ऑफलाइन एग्जाम भी फेस किया। जब मैंने ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया था बीएचयू में, तो उस समय ऑफलाइन एग्जाम हुआ करता था, तो हमने ऑफलाइन एग्जाम दिया था।
तो ऑफलाइन एग्जाम जिस तरीके से हुआ था हमने उसको भी देखा है। जब मैंने एमएमए एंट्रेंस दिया तो मैंने ऑनलाइन एग्जाम दिया, तो ऑनलाइन के भी बेनिफिट्स मैंने देखे और भी बहुत सारे एग्जाम मैंने दिए ऑनलाइन में, तो उसके बेनिफिट्स मैंने देखे। तो ओवरऑल मुझे लगता है कि ऑनलाइन ज़्यादा बेनिफिशियल है। आपको क्या लगता है, आपके लिए क्या बेटर है? आप डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि, अ, मैं जो कह रहा हूं वही सही हो सकता है, बट मुझे लगता है कि हाँ ऑनलाइन जो है ज़्यादा ठीक ठाक है। अब देखते हैं एनटीए इस पर क्या डिसीजन लेती है, किसके लिए ऑनलाइन सेंटर अलॉट करती है, किसके लिए ऑफलाइन सेंटर अलॉट करती है। रूरल एरियाज में जरूर ऑफलाइन सेंटर होना एक सहयोग मिल जाता है, क्योंकि स्टूडेंट्स को नज़दीकी, अ, जगह पर अपने सेंटर मिल जाता है। साथ में जो बच्चे ऑनलाइन दुनिया से काफ़ी दूर हैं, वैसे तो मैं एक बार फिर से रिमाइंड करा रहा हूँ कि बच्चे जुड़ रहे हैं और काफ़ी, अ, फैमिलियर हो गए इन सारी चीज़ों से, फिर भी जो बहुत, अ, रूरल एरियाज हैं, जो काफ़ी ग्रामीण क्षेत्र में भी काफ़ी पिछड़े हुए क्षेत्र हैं, वहां पर ऑफलाइन एग्जाम जरूर सहायक होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैंने बात किया ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन CUET UG। जैसे इस पर फाइनल डिसीजन आएगा एनटीए का, मैं जरूर इस पर अपडेट करूंगा। उसके लिए सिर्फ आपको क्या करना होगा, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन प्रेस करना होगा और फर्दर अपडेट्स के लिए हमें व्हाट्सएप पर भी मैसेज ड्रॉप कर दीजिए कि सर मेरा ये नाम है, मैं इस कोर्स की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, बीए हो, बीएससी हो, एक्स वाई जेड जो भी सब्जेक्ट हो, आप उसको मैसेज कर दीजिए, हमारी टीम आपका नंबर सेव रखेगी और जब भी अपडेट आएगी तो हम स्टेटस लगा देते हैं, तो स्टेटस से भी आपको अपडेट मिल जाएगा। और चैनल पर भी आप रेगुलरली एक बार विजिट जरूर कर लें study capital करके, तो आपको जो भी अपडेट होगी मिल जाएगी। लाइव सेक्शन में जाके देखिए, सारी क्लासेस का हम लोग एमसीक्यूज करा रहे हैं। पेड बच्चों के लिए तो पूरा का पूरा कोर्स दे रहे हैं ऐप पे। जो फ्री बच्चे हमारे साथ यूट्यूब पर जुड़े हैं उनके लिए भी हम लगातार लाइव सेशंस करा रहे हैं इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के लिए, क्योंकि एग्जाम नजदीक है, बहुत ज्यादा दूर नहीं है, तो उसके लिए प्रैक्टिस करिए। सब कुछ हम व्यवस्था कर रहे हैं आपके लिए, बस आपका प्यार, आपका सपोर्ट study capital के साथ बने रहना चाहिए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप सभी को ढेर सारा प्यार, बहुत सारा आशीर्वाद, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Thank you.